हेलो फ्रेंड्स, मैं हुसैन और आप देख रहे हैं mero tech. फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं सिंगल डोर फ्रिज का कनेक्शन। जी हाँ फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम सिंगल डोर का फ्रिज वायरिंग सीखेंगे। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, यह हमारा फ्रिज हो गया। सपोज एक मैं डायग्राम बनाया हूँ। यहाँ पे हमारा कंप्रेसर होता है। कंप्रेसर में तीन टर्मिनल होता है, एक रनिंग, स्टार्टिंग और कॉमन। जी हाँ फ्रेंड्स, कॉमन वाले पिन में हम ओवरलोड लगाते हैं और रनिंग और स्टार्टिंग वाले पिन में हम ये ऐसा रिले लगाते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, और यहाँ पे हमारा डोर स्विच होता है, बल्ब होता है और हमारा थर्मोस्टेट होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, फ्रिज में हमारे साइड में एक बॉक्स के अंदर थर्मोस्टेट, बल्ब और स्विच होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, फ्रेंड्स चलिए कनेक्शन शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ से हम लाइन सप्लाई यानी फेज सप्लाई लेंगे और ले जाकर हम थर्मोस्टेट के एक पिन पे इन कराएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, और दूसरे पिन से फेज सप्लाई आउट कराएंगे और ले आकर हम ओवरलोड के पिन पे इन करा देंगे, यानी कंप्रेसर के कॉमन वाले पिन पे इन करा देंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, उसके बाद जो सप्लाई हम ले आकर थर्मोस्टेट के एक पिन पे इन किए थे उसी पिन पर से फेज सप्लाई लेंगे और डोर स्विच के एक पिन पे इन करा देंगे और डोर स्विच के दूसरे पिन से फेज सप्लाई आउट कराकर ले आकर हम बल्ब के एक पिन पे इन करा देंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, फ्रेंड्स हमारा फेज सप्लाई मुकम्मल हुआ। अब बचा न्यूट्रल। चलिए न्यूट्रल का कनेक्शन करते हैं। तो यहाँ से न्यूट्रल लेंगे और ले आकर बल्ब के दूसरे पिन पे इन करा देंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, और उसी न्यूट्रल में से हम कंप्रेसर के रनिंग वाले पिन पे यानी जो रिले लगा हुआ है उस रनिंग वाले पिन पे हम यहाँ पे इन करा देंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, जब हम कंप्रेसर को ऑन करेंगे यानी फ्रिज को ऑन करेंगे तो हमारा फेस सप्लाई डायरेक्ट थर्मोस्टेट तक जाएगा और थर्मोस्टेट से आउट होकर हमारा कंप्रेसर तक आएगा। जी हाँ फ्रेंड्स, जब हमारा फ्रिज में कूलिंग हमारे आवश्यकता के अनुसार हो जाएगा तो अब क्या करेगा, हमारा थर्मोस्टेट सप्लाई को डिस्कनेक्ट कर देगा, जिससे हमारा फ्रिज ऑफ हो जाएगा। जी हाँ फ्रेंड, और फिर जब हमारे फ्रिज में टेम्परेचर बढ़ जाएगा तो अब क्या करेगा, हमारा थर्मोस्टेट फिर सप्लाई को कनेक्ट करेगा और कंप्रेसर चलने लगेगा। जी हाँ फ्रेंड्स, फ्रेंड्स अगर ये थर्मोस्टेट, OLP यानी ओवरलोड प्रोटेक्टर, कंप्रेसर और डोर स्विच का यानी कि इलेक्ट्रिकल का ये पार्ट का अगर आप कार्य नहीं जानते हैं तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स ऐसे करते हैं हम सिंगल डोर फ्रिज का full wiring. जी हाँ फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आई होप वीडियो अच्छी लगी होगी। फ्रेंड्स आज का वीडियो हमारा यहीं तक, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बेस्ट ऑफ लक।